दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि मॉनसून पूरे के पूरे देश में आ चुका है और बारिशें जब होने लगती है या टेम्परेचर जब गिरता है, अक्सर हम ये अनुभव करते हैं कि हमारे जोड़ों में, घुटनों में, कूल्हे में, कंधे में, कलाई में, इनमें दर्द बढ़ जाता है, हमारे स्पाइन में भी pain बढ़ जाता है। क्या ऐसे कारण होते हैं जिस वजह से बारिशों में दर्द बढ़ जाता है और कैसे आप इस चीज का रोकथाम कर सकते हैं, ये इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, पहला कारण जिस वजह से बारिशों में आपका जोड़ों का दर्द बढ़ जाता है वो है बाहर में एटमॉस्फेरिक प्रेशर या बैरोमेट्रिक प्रेशर का गिर जाना। जैसे बारिश होती है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, उसकी वजह से एटमॉस्फेरिक या बैरोमेट्रिक प्रेशर गिर जाता है। ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर बाहर गिर जाने की वजह से हमारे जोड़ों के आसपास जो टेंडन्स होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं या साइनोवियल फ्लूइड जो होता है वो एक्सपैंड होने लग जाता है, वो बढ़ने लग जाता है, तो जॉइंट्स पे प्रेशर ज्यादा आने लग जाता है। ये प्रेशर ज्यादा आने का रीजन होता है क्राउडिंग हो जाना जॉइंट कैप्सूल के अंदर। अगर हमारे जोड़े की अगर हम बात करें, घुटने की तरफ भी देखें तो एक कैप्सूल होता है जिसके अंदर हमारे घुटने का जोड़ होता है। उस जोड़ में साइनोवियल फ्लूइड होता है, जोड़ों की परतें होती हैं, टेंडन्स होते हैं, लिगामेंट्स होते हैं। तो ये सब बैरोमेट्रिक प्रेशर कम हो जाने की वजह से अगर एक्सपैंड होते हैं तो हमारी कैप्सुलर टाइटनेस होने लगती है। ये कैप्सुलर टाइटनेस होने की वजह से हमारे घुटनों में या दूसरे जोड़ों में दर्द बढ़ जाता है। दोस्तों, दूसरे इंपॉर्टेंट रीजन की अगर बात करें तो अगर जैसे बारिशें होती हैं तो हम इनएक्टिव हो जाते हैं, हम व्यायाम रेगुलरली नहीं कर पाते। ये व्यायाम नहीं कर पाने की वजह से, इमोबिलाइजेशन होने की वजह से भी आपके जोड़ों में दर्द बढ़ जाता है। जेलिंग फिनोमिनन नाम का एक फिनोमिनन हो सकता है जिसमें साइनोवियल फ्लूइड एक जेल की तरह बन जाता है प्रोलॉन्ग्ड इमोबिलाइजेशन या स्थिरता होने की वजह से। ये स्थिर लाइफस्टाइल या आसीन जीवन शैली जो होती है वो एक कारण बन जाती है आपके दर्द बढ़ जाने का। दोस्तों, तीसरे कारण की अगर बात करें तो हम देखते हैं कि जैसे बारिशें होती है तो हमारा खान पान भी काफी कार्बोहाइड्रेट एंड फैट बेस्ड हो जाता है। तली मले पकौड़े, समोसे, कचौड़ी इत्यादि लोग खाना पसंद करते हैं। लोग चाय और कॉफी का सेवन बढ़ा देते हैं बारिशों में। दूसरे खाने भी जो बारिशों में होते हैं उनमें मैदा बहुत ज्यादा होता है, जो सब हमारे बॉडी में इन्फ्लामेशन बढ़ा सकते हैं। ये इन्फ्लामेशन बढ़ जाने की वजह से भी दर्द बढ़ सकता है। दोस्तों, चौथे कारण की अगर बात करें तो बारिशों का सीजन होता है, सनलाइट प्रॉपर नहीं मिलती तो विटामिन डी बॉडी से घट जाता है। उसके साथ साथ बारिशों के सीजन में एक ग्लूमी वेदर भी होता है। बारिशों का सीजन हमारी परेशानियां, हमारे नेगेटिव थॉट्स भी ब्रेन में बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी pain सिग्नलिंग जो है वो मॉड्यूलेट हो जाती है, जिसका मतलब हमारी जो दर्द झेलने की क्षमता है, जो थ्रेशोल्ड है pain का, वो काफी कम आ जाता है क्योंकि हमारा मूड खराब होता है, नेगेटिव इमोशंस होते हैं। ये नेगेटिव इमोशंस आ जाना भी एक मेजर कारण होता है दर्द बढ़ जाने का।
दोस्तों, पांचवा और आखिरी रीजन होता है नर्व सिग्नलिंग के अंदर चेंज हो जाता है। जैसे कि बारिशों का सीजन आता है, प्रॉपर सनलाइट नहीं मिल रही होती, ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है, तो हमारी नसों के सिग्नलिंग भी बॉडी के अंदर बढ़ जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो pain थ्रेशोल्ड है कम हो जाता है, हमारी नर्व्स ज्यादा फायर करती है कम सिग्नल की वजह से। यानी अगर हमारे pain बॉडी में कम भी है तो भी नर्व्स ज्यादा फायर करेंगी, जिसकी वजह से दर्द का अनुभव ब्रेन में ज्यादा होता है। तो दोस्तों, ये पांच रीजंस होते हैं जिसकी वजह से आपका दर्द बढ़ जाता है बारिशों का सीजन आ जाने के लिए। अगर मैं आपको पांच ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स दूं तो पहली चीज होगी एक्सरसाइज प्रॉपर करिए बारिशों में। आप अपने घर के अंदर भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, प्रॉपर स्ट्रेचिंग कीजिए, अपने आप को प्रॉपरली हाइड्रेटेड रखिए, दिन में तीन से चार लीटर पानी कंटिन्यू रखिए बारिशों के अंदर भी, उसको बिल्कुल ना रोकें। चौथी चीज होती है बैलेंस डाइट मेंटेन करना बिल्कुल ना भूलें बारिशों के अंदर। और पांचवी चीज होती है आप बारिशों का लुत्फ लें, अपने अंदर नेगेटिव इमोशंस बिल्कुल ना आने दें। दो से तीन महीने का मानसून का सीजन होता है, उसको प्रॉपरली इंजॉय करें, अपना स्पोर्ट्स वगैरह जो घर के अंदर है उसको खेलते रहें। दर्द से रिलेटेड अगर आपको कोई भी परेशानी है तो अपने नियरेस्ट डॉक्टर या SAAOL Ortho Care के Pain Management सेंटर पे जरूर कॉन्टैक्ट करें। डॉक्टर को बताना जरूरी है ताकि वो करेक्ट डायग्नोसिस मेक कर पाए और आपके लिए जो प्रॉपर दवाइयां हैं, जो दूसरे ट्रीटमेंट है, आपको जल्द से जल्द बताया जा सके। दर्द को बिल्कुल भी झेले ना। आप सब जानते ही हैं मेरा नाम डॉक्टर रचित गुलाटी है, मैं मेडिकल डायरेक्टर हूँ SAAOL Ortho Care का। ऐसा और बहुत सारे एजुकेशनल कंटेंट देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में टाइप करें। Thank you.